Hello everyone, welcome to this video and my name is Aman Trivedi. So इस video में हम बात करने वाले हैं आपके English के क्वेश्चंस के, Error Detection के क्वेश्चंस की, जो कि IB ACIO के प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। सो बिफोर we start, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपने टेलीग्राम चैनल अभी तक, rbe का टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। पांच लाख से भी ज्यादा लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं। आपको यहाँ पे एग्जाम से रिलेटेड सारे अपडेट्स जल्दी से जल्दी मिल जाते हैं। SSC CGL, CHSL, CPO हर एग्जाम के अपडेट्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। साथ ही साथ अगर आप previous year papers की प्रैक्टिस करना चाहते हैं, मॉक टेस्ट देना चाहते हैं, तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं R B E learning dot com. आप गूगल पे सर्च करेंगे R B E learning dot com, ये हमारी वेबसाइट है। इस वेबसाइट पर जाकर आप सारे टेस्ट को, जैसे IB ACIO की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो सारे फुल लेंथ मॉक टेस्ट दे सकते हैं, ये सारे टेस्ट वगैरह आप दे सकते हैं, प्रीवियस <clears throat> papers दे सकते हैं, बहुत सारे फ्री टेस्ट भी आपके यहाँ पे अवेलेबल हैं। साथ ही साथ अगर आप ऑफिसर्स बैच के अभी तक हिस्सा नहीं बने हैं तो हिस्सा बन जाइए ऑफिसर्स बैच का। इसमें आपको maths, English, reasoning, GK, GS सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी करने को मिलती है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे अवेलेबल होता है, यहाँ पे साथ ही साथ आपको अवेलेबिलिटी होती है डेली टारगेट्स की। आपको डेली टारगेट्स दिए जाते हैं, कैसे आपको पढ़ना है, क्या पढ़ना है, मेंटोरशिप, सारी गाइडेंस आपको यहाँ पे मिलती है। तो टेलीग्राम चैनल के थ्रू आप जुड़े रह सकते हैं, सारे सब्जेक्ट्स आपको मिलते हैं, ये टीचर्स आपके हैं, इनसे आप जुड़े रह सकते हैं। अगर आप English का स्पेसिफिकली कोर्स लेना चाहते हैं तो ये कोर्स भी है, आप English के बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें भी आपको सारी चीजें मिल जाती हैं। साथ ही साथ हमारे चैनल पे फ्री playlists अवेलेबल हैं जहां से आप बहुत सारी चीजें पढ़ सकते हैं। आपने अगर English Grammar का क्रैश कोर्स अभी तक नहीं देखा है तो क्रैश कोर्स देख लीजिए, उसमें आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल्स डिस्कस किए गए हैं। ठीक है, और भी बहुत सारे वीडियोज हैं, चीजें अवेलेबल हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे आप देख सकते हैं। तो IB ACIO का, का की वैकेंसी आपकी आ चुकी है। IB ACIO की एग्जाम की तैयारी आप लोग करना शुरू कर चुके हैं। इस video में हम सॉल्व करने वाले हैं Error Detection के वो क्वेश्चंस जो कि आपके IB ACIO exam के 2020 के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। इस video में हम बात करने वाले हैं उन क्वेश्चंस की जो कि IB ACIO के 2020 के एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, तो शुरू करेंगे आज के अपने video को और हम बात करेंगे उन Error Detection के क्वेश्चंस की। ठीक है, video को पूरा देखेंगे तो ही आपको चीजें समझ में आएंगी, सारे क्वेश्चंस आपको एंड तक समझ में आएंगे और आपको मोटा मोटी आइडिया लगेगा कि किस प्रकार के सवाल IB में पूछे गए हैं ACIO के एग्जाम में। ठीक है, तो <clears throat> पहला क्वेश्चन आपके सामने है। जो क्वेश्चन का लेवल है कोई बहुत ज्यादा नहीं है, कोई भी बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी लेवल नहीं है, बेसिक क्वेश्चंस हैं आपके जो एग्जाम में पूछे गए हैं वही डिस्कस कर रहे हैं जो कि आ चुके हैं एग्जाम में। ठीक है, और भविष्य में भी ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि बहुत ही आउट ऑफ द बॉक्स हो और बेसिक चीजें हैं वही English Grammar की। अगर मतलब आपने, अगर आप SSC CGL की तैयारी कर रहे हैं।
और आप अपनी बेसिक ग्रामर पे काम कर चुके हैं, अगर आपने बेसिक ग्रामर पढ़ रखी है, हमारा क्रैश कोर्स वगैरह देख रखा है, तो आप इन सवालों को कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस अगर आपने नहीं कर रखी है तो आपको समस्या आ सकती है, इसलिए प्रैक्टिस जरूर अच्छे से करिए, क्योंकि जब आप प्रैक्टिस करोगे तो ही आपको क्वेश्चंस समझ में आएंगे। चलिए शुरू करते हैं अपने क्वेश्चंस पे। पहला क्वेश्चन कहता है neither the severe earthquake और the subsequent famine could demoralise the people of the country. तो <clears throat> सिंपल सी बात है, बहुत ही बेसिक सा सवाल है। आप सभी को पता है क्या कि हम ईदर के साथ में क्या लगाते हैं बच्चों, ईदर के साथ में लगाते हैं हम और, और नीदर के साथ में हम लगाते हैं नॉर। इसमें कोई कंफ्यूजन किसी को नहीं होगा कि ईदर के साथ और आता है, नीदर के साथ नॉर आता है, तो there is no confusion in this. आपको पता है कि अगर नीदर यहां लिखा है तो और नहीं होगा, यहां पर क्या होगा, नॉर हो जाएगा। तो एरर जो है वो यहाँ पे फोर्थ पार्ट में हो जाएगी। नीदर नॉर के साथ आपको एक चीज और ध्यान रखनी होती है कि देखो जो हेल्पिंग वर्ब है वो उसके अकॉर्डिंग आएगी जो सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब के पास में होगा। अगर एफर्मेटिव सेंटेंस है तो हेल्पिंग वर्ब यहां पर होगी, सब्जेक्ट ये वाला पास में होगा, तो इसके अकॉर्डिंग आपकी हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी, ठीक है। और अगर मान लो इंटेरोगेटिव सेंटेंस होगा तो हेल्पिंग वर्ब सेंटेंस की बिगिनिंग में हो जाएगी, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब आपके सेंटेंस के बिगिनिंग में हो जाएगी। इन दैट केस जो हेल्पिंग वर्ब है वो सब्जेक्ट वन के हिसाब से आ जाएगी। गॉट इट, बात समझ में आ रही है? तो ये चीज हमें ध्यान रखनी है। ईदर से रिलेटेड आपका बेसिक सा एक रूल हो गया कि ईदर और के केस में आपको जो हेल्पिंग वर्ब है वो उस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है जो कि उसके पास होता है, ठीक। इसमें कुछ ऐसा नहीं था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कह रहा I knew that Aparna was speaking the truth, decided to stand besides her during the trial. What is the error in this question? देखिए इस सवाल का जो आंसर है वो हो जाएगा यहाँ बिसाइड्स नहीं होगा, क्योंकि दो प्रीपोजिशन हमारी होती है बिसाइड और एक होता है बिसाइड्स, ठीक है, ध्यान रखना है, एक होता है बिसाइड, एक होता है बिसाइड। दो प्रीपोजिशन है। बिसाइड का मतलब होता है के पीछे, बिसाइड का मतलब हो जाता है जस्ट के पीछे, और you can say by the side of, ठीक। बिसाइड्स का मतलब क्या हो जाता है, इन एडिशन टू। बिसाइड्स का मतलब हो जाता है इन एडिशन टू। तो बिसाइड्स का तात्पर्य हो जाता है के अलावा, के अतिरिक्त।
ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहता हूं I can speak French beside और बिसाइड्स English, तो यहां पर अगर मैं कह रहा हूं I can speak French beside और बिसाइड्स English, तो सही जवाब हमारा क्या हो जाएगा? सही जवाब आपका हो जाएगा बिसाइड्स English. बिसाइड नहीं होगा, क्यों? क्योंकि यहां पर आप कहना चाह रहे हो मैं अंग्रेजी के अतिरिक्त फ्रेंच भी बोल सकता हूं। ठीक है, तो आप यहाँ पे इन एडिशन टू के सेंस में यूज कर रहे हो। वाइल अगर मैं कहूं हर हाउस इज बिसाइड और बिसाइड्स द लेक, तो हर हाउस इज बिसाइड और besides the lake, beside the lake हो जाएगा, बिसाइड्स नहीं होगा। क्यों? क्योंकि बिसाइड्स का तात्पर्य इन एडिशन टू के सेंस में होता है। तो ये जो बिसाइड है ये आपकी पोजीशन बताता है, प्लेस बताता है, और ये बिल्कुल अलग सेंस देता है, करेक्ट। अब इस वाक्य को देखिए, I knew that Aparna was speaking the truth and decided to stand besides her during the trial. वो कहना चाह रहा है कि वह उसके पीछे खड़ी हो गई। अगर वह उसके पीछे खड़ी हो गई तो बिसाइड्स नहीं होगा बच्चों, क्या हो जाएगा? Beside her will be the correct answer. So I knew that Aparna was speaking the truth and decided to stand beside the beside her during the trial. Correct? Next आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है necessary measures to contain the spread of the virus in their opinion in the matters of taking the assembly was clearly divided. तो बेसिकली सेंटेंस कुछ इस तरीके से है, the assembly was clearly divided in their opinion in the matters of taking necessary measures to contain the spread of virus. यह पूरा वाक्य है जो कि टूट के लिखा हुआ है, आपको इसमें एरर फाइंड आउट करनी है। तो एरर इसमें क्या हो जाएगा, the assembly was clearly divided, assembly was clearly divided, assembly divided थी, ठीक है। इन देयर ओपिनियन कह रहा है, तो देयर नहीं होगा क्योंकि देयर जो होता है, देयर जो है वो आपका प्लेस की तरह से यूज होती है, होता है, जगह बताता है, ठीक। तो यहां पर देयर की जगह पे क्या आ जाएगा, दियर।
तो assembly was clearly divided in their opinion in the matters of taking necessary measures to contain the spread of virus. तो ये जो पार्ट है इसमें एरर आ जाएगा, देयर की जगह पर टी एच ई आई आर हम लिख देंगे, क्योंकि असेंबली डिवाइडेड थी तो आप यहाँ पर, आप यहाँ पर प्लूरल प्रोनाउन का यूज कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे आप कह सकते हैं कि असेंबली वर होना चाहिए, असेंबली वर क्लियरली डिवाइडेड, तो jury were divided, committee were divided होता है। असेंबली के केस में हम वॉज यहाँ पर लगा रहने देंगे क्योंकि जो मेजर एरर है वो इस पार्ट में है, तो हम इसी को ही टिक करेंगे, आंसर इसी को ही हम टिक करते हैं। ठीक है, देयर ओपिनियन जो है आपका सही लिखा हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। After a stay of several years abroad he has returned back to Delhi. What is the error in this question? After the stay of several years abroad, he has returned back to Delhi. तो ध्यान रखिए, जितने भी ऐसे वाक्य होते हैं कि रिटर्न, रीइंबर्समेंट, ठीक है, रिवीजन, रीटेक, रिकॉल, इन सभी शब्दों में आप देखोगे ध्यान से तो आर ई लगा हुआ है, करेक्ट है। जब आप देख रहे हो कि यहाँ पे आर ई लगा हुआ है तो आप क्या पाते हो कि इसमें जब आर ई लगा हुआ है तो इसमें आप बैक नहीं लगाओगे। क्यों? क्योंकि इसका मतलब ही है अगेन, इसका मतलब ही है अगेन। तो जब इसका मतलब अगेन ऑलरेडी है तो जब आप रिटर्न के साथ में बैक लगाते हो तो ये क्या हो जाता है, सुपरफ्लुअस एरर हो जाती है, ये सुपरफ्लुअस की आपकी एरर हो जाती है, इसलिए ये इस पार्ट में एरर हो जाएगी। आंसर हो जाएगा after a stay of several years abroad he has returned to Delhi will be the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है if I was in his shoes I would not have hesitated to take up the offer. What is the error in this question? बताइए जल्दी से। देखिए, जब इस वाक्य को आप देखते हैं तो इस वाक्य में आप पाते हैं कि लिखा हुआ है if I was in his shoes I would not have hesitated to take up the offer. वाक्य शुरू हो रहा है इफ से। अगर वाक्य हमारा इफ से शुरू हो रहा है तो हमें पता है कि यह किस प्रकार का वाक्य है, यह एक कंडीशनल सेंटेंस बन जाता है, करेक्ट। यह आपका एक कंडीशनल सेंटेंस बनता है और कंडीशनल सेंटेंसेस की खास बात होती है, आपको जो हमारा ग्रामर का क्रैश कोर्स है अगर आपने नहीं देखा है तो तीन प्रकार के कंडीशनल सेंटेंसेस रहते हैं। एक होता है पास्ट कंडीशनल, एक होता है प्रेजेंट कंडीशनल।
और एक होता है फ्यूचर कंडीशनल। इन शॉर्ट में अगर आपको बताऊं तो पास्ट कंडीशनल में आप यूज करते हो had plus verb third if वाले के साथ, और आगे वाले में यूज करते हो would plus have plus verb third, correct. Present वाले में आप यूज करते हो if plus subject plus were और पास्ट इंडेफिनिट और ऑब्जेक्ट, और आगे वाले में यूज करते हो would plus verb first, correct. और फ्यूचर वाले में आप यूज करते हो इफ प्लस सिंपल प्रेजेंट और आगे वाले में यूज करते हो फ्यूचर टेंस। ये आपका कंडीशनल सेंटेंसेस का स्ट्रक्चर रहता है। इस वाक्य में आप देखते हो if I was in his shoes बोला गया है, तो if I was in his shoes नहीं होता है प्रेजेंट कंडीशनल में। प्रेजेंट कंडीशनल में में आप हमेशा सब्जेक्ट के साथ में वर लगाओगे। डजेंट मैटर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है या प्लूरल है, ठीक है, आप वर लगाओगे। तो इस वजह से यहां पर I was नहीं, क्या होगा, वर हो जाएगा। प्रेजेंट कंडीशनल कौन से वाक्य में आता है, जैसे कि जो वाक्य कह रहे हैं आपके इफ आई वर, यानी कि अगर मैं आपकी जगह पर होता, अगर मैं प्रधानमंत्री होता तो मैं ऐसा कर देता, इस प्रकार के बहुत, काश अगर मैं चिड़िया होता तो पेड़ पे बैठता, अगर मेरे पास कार होती तो मैं वहां जाता, इस प्रकार के जो वाक्य हैं ये हमेशा प्रेजेंट कंडीशनल से बनते हैं। If I were to be the prime minister of this country, if I were a bird, if I were a car, तो उस प्रकार के वाक्य जो हैं वो हम इससे एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है prior to this assignment he work as an officer in the accounts department. ध्यान ध्यान दीजिए इस क्वेश्चन पर लिखता है ही वर्क, ध्यान दीजिए ही क्या है हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, करेक्ट है, और इसके साथ में वर्ब कैसी आई है आपकी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई है, करेक्ट है। अब देखो हमें ज्यादा जानकारी हो या ना हो, इतना तो पता है कि सब्जेक्ट के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कौन से टेंस में आती है। सब्जेक्ट के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है सिंपल प्रेजेंट, या फिर आप कहिए प्रेजेंट इंडेफिनिट में आती है सिंपल प्रेजेंट, या फिर आप कहिए प्रेजेंट इंडेफिनिट में, इन केस ओनली व्हेन, जब सब्जेक्ट हमारा प्लूरल होता है, करेक्ट है, सिर्फ तब ऐसा होता है। क्या हमारा सब्जेक्ट प्लूरल है? नहीं है, सिंगुलर है। अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में सिंपल प्रेजेंट में क्या आता है? अगर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर होता है तो वर्ब के साथ में लगता है एस या फिर ईएस, करेक्ट है।
तो प्रायर टू दिस असाइनमेंट या तो वर्क्स होना चाहिए, यानी कि वर्क तो हर केस में गलत है, इधर यहां पर वर्क्स होना चाहिए। और यदि प्रायर टू दिस असाइनमेंट की बात हो रही है तो यानी अगर पास्ट की बात हो रही है तो पास्ट इंडेफिनिट में क्या आना चाहिए? पास्ट इंडेफिनिट में कौन सा टेंस आता है? पास्ट इंडेफिनिट में आपके वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है, तो वर्क की जगह पर क्या हो जाना चाहिए? वर्कड हो जाना चाहिए। तो या तो यहाँ वर्कड कर दो या वर्क्स कर दो। तो prior to this assignment he worked as an officer in the accounts department. अब कई लोगों को लग रहा होगा कि सर क्यों इतना उलझ रहे हैं इसमें, सिंपल सा बताते वर्क वही एरर है, खत्म हो जाती बात। देखो उलझना इसलिए जरूरी है कि इसी बहाने आपके कुछ रूल्स रिवाइज हो रहे हैं, इसी बहाने आपको ये चीजें रिवीजन में चली जाती हैं, इसी बहाने जब आप नेक्स्ट बार क्वेश्चन देखोगे तो ये सब चीजें आपके दिमाग में रिवाइज होती जाएंगी। आप लोग कई बार बोलते हो ना, मेरे से पूछते हो, मैसेज करते हो कि सर ये रूल याद कैसे रखें, पढ़ तो लिए बट याद नहीं रहते। याद इसीलिए नहीं रहते क्योंकि आप उनको एप्लीकेशन नहीं करते। अगर आप अप्लाई करोगे कोई चीज तो आप फिर कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। अगर किसी चीज का एप्लीकेशन नहीं होगा तो वो चीज खराब हो जाएगी, लेकिन अगर आप एप्लीकेशन करते रहोगे तो फिर याद रहेगा। तो इसीलिए जब पढ़ा करो, जब क्वेश्चंस को सॉल्व किया करो तो थोड़ा थोड़ा ना यूज करते रहिए, उसको यूज करते रहो, रिवाइज करते रहो, तो एग्जाम में याद भी रहेंगे और जब जरूरत पड़ेगी तो रिमाइंड भी हो जाएंगी। इसलिए इनको रिवाइज करके करा करो। और जब भी क्वेश्चन <clears throat> आप रूल्स के थ्रू करोगे, रूल्स को याद करते हुए करोगे, तो आप कभी कंफ्यूज नहीं होगे, कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर आप रूल्स को याद करते हुए नहीं करोगे और सिर्फ क्वेश्चन में आंसर मार्क करोगे ना, तो फिर जब गलत होगा तो समझ नहीं आएगा क्यों गलत हो रहा है। अभी क्या है कि अभी तो ये लग रहा है कि क्यों टाइम वेस्ट हो रहा है, लेकिन जब क्वेश्चन गलत होता है तब नहीं पता होता ना आपको कि क्या प्रॉब्लम थी, गलती कहाँ हुई। वो गलती तभी पकड़ में आएगी जब वर्क, जब इस तरीके की चीजों को रिवाइज करते हुए चलोगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है I like to tune into the live sessions of popular chess streams every once in a while. It's a very good question. Error बताइए इस सवाल में क्या है। I like to tune into the live sessions of popular chess streams every once in a while. क्या एरर होगा इस सवाल में? ध्यान दीजिए, कुछ एरर, बहुत ही छोटी सी एरर है, सिर्फ इतना एरर है कि I like to tune in to नहीं होगा। देखो सही जो फ्रेजल वर्ब है वो होता है ट्यून इन। ट्यून इन मतलब होता है कोई प्रोग्राम देखना स्टार्ट करना, tune in to this video, tune in to that video, tune in your your radio. तो ट्यून इन का मतलब बेसिकली क्या होता है, पहले जब रेडियो चलता था तो ट्यूनिंग मैच की जाती थी, वो फ्रीक्वेंसी को सेट किया जाता था, तो वहां से ये टर्म आ गया ट्यून करना, ठीक है। आप जैसे पहले का रेडियो याद हो अगर आपको, जिस तरीके के रेडियो चलते थे उसमें नॉब रहता था, वो नॉब से ना वो फ्रीक्वेंसी मैच करता था कि अच्छा यहाँ पे सही आ रहा है, ये सही आ रहा, तो वो ट्यून इन करना, उसको ट्यून इन करना कहते थे। तो वो हो गया ट्यून इन करना। अब आप कुछ भी वीडियो देखते हो तो इसको भी आप ट्यून इन करते हो, ठीक। लेकिन ट्यून इन इनटू नहीं होगा। इनटू कब यूज करते हो?
इनटू आप कब यूज करते हो? जब कोई आपका इनटू आपका प्रीपोजिशन है जिसका इस्तेमाल करते हो मूविंग ऑब्जेक्ट पे, like I jumped into the river. तो इनटू कब इस्तेमाल करते हो? जब आप प्रीपोजिशन कोई मूविंग वर्ब इस्तेमाल कर रहे हो, मीडियम चेंज होता है। I jumped into the river, he jumped into the discussion, he jumped into that thing. तो इनटू आप तब रैन इनटू हिम। तो जब आप किसी चीज में घुसते हो, मीडियम चेंज होता है, वर्ब हमारी मूविंग होती है, जब आप मूव कर रहे होते हो, इन दैट केस ओनली आप यहाँ पे इनटू का इस्तेमाल करते हो, अदरवाइज आप इनटू का प्रयोग नहीं करते हो, करेक्ट। तो यहाँ पे जो आपने इनटू का प्रयोग किया ये गलत है। सही क्या होगा? ट्यून इन। अब किसको इन ट्यून इन करना है? टू द लाइव सेशंस। तो बेसिकली जो एरर थी वो सिर्फ एक स्पेस की थी। अब ट्यून इन इनटू जब आप लगा दोगे तो मीनिंग बदल जाएगा, लेकिन जब आप tune in to the live sessions करोगे तो ये सही हो जाएगा। तो बहुत ही माइनर सी, बहुत ही छोटी सी एरर थी। आई होप अभी समझ में आई होगी आपको। I like to tune in to the live sessions of popular chess streams जो है हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, क्लियर बात समझ में? It's a very good question, exam में पूछा गया है, आगे भी इस तरीके के सवाल देखने को मिल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 पे आते हैं। कहता है the number of people on the planet still poses to a significant challenge for the countries struggling to provide a basic standard of living for everyone. ये क्वेश्चन जो है कुछ वेबसाइट्स पे ये क्वेश्चन दिया गया है द नंबर ऑफ पीपल से, और ऑन द कॉन्ट्रेरी कुछ वेबसाइट्स पे ये क्वेश्चन सेम क्वेश्चन दिया गया है अ नंबर ऑफ पीपल से। अब एग्जैक्टली तो मुझे नहीं पता कि एग्जाम में क्या पूछा गया था, हो सकता है द नंबर ऑफ पीपल पूछा गया हो, हो सकता है अ नंबर ऑफ पीपल पूछा गया हो। मैं आपको दोनों ही तरीके से समझा देता हूं। ध्यान दीजिए, जिन लोगों ने हमारा कोर्स वगैरह ले रखा है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में मैंने आपको पढ़ाया है। Subject verb agreement, subject verb agreement का हमारा बेसिक सा रूल है क्या कि अगर हमारा वाक्य होता है the number of students watching this session dash 300, ठीक है, and a number of students watching this class, this video.
ठीक है, और हम अगर हेल्पिंग वर्ब लिख लेते हैं इज एम आर से, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, एक और बात समझ लो, आर्टिकल ए और एन ये जो होते हैं ये होते हैं हमारे इनडेफिनिट आर्टिकल, ठीक है, और जो हमारा आर्टिकल द है ये होता है हमारा डेफिनिट आर्टिकल, ठीक है। आर्टिकल हमारे जो ए, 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 ए और एन होते हैं ये होते हैं हमारे इनडेफिनिट आर्टिकल, और आर्टिकल जो द होता है वो होता है हमारा डेफिनिट आर्टिकल, ठीक। अब आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि जो इनडेफिनिट आर्टिकल है वो आपको इनडेफिनिट आपको जो है इनडेफिनिट सेंस देता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने सामने सेंटेंस देखा, इसमें लिखा है the number of students watching this session dash 300। So here I have told you the fixed number, एक डेफिनिट नंबर दिया मैंने आपको। यहां पर जब मैं बोलता हूं number of students dash watching this video, तो आपको कोई नंबर की क्लैरिटी नहीं है कि कितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं, करेक्ट। इसी वजह से जब आप अ नंबर ऑफ लगाते हो तो आप यहाँ पे प्लूरल का प्रयोग करोगे, और जब आप द नंबर लगाओगे तो आप यहाँ पे सिंगुलर का प्रयोग करोगे, ठीक है। तो a number of students watching this session is 300 and a number of the number of session watching this video is 300, a number of students are watching this session, क्योंकि ये इनडेफिनिट है, ये डेफिनिट है। ओके, क्लियर। अब आते हैं क्वेश्चन पर। तो जिन वेबसाइट्स पे उन्होंने अ नंबर ऑफ लिख रखा है, एरर दोनों में सेम है। एरर यहाँ पे उन्होंने बता दिए, वहां पे जब अ नंबर ऑफ लिखा है तो उन्होंने कहा है पोजेस की जगह पे पोज कर देना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन जब द नंबर ऑफ लिखा है तब तो पोजेस यहाँ ठीक हो जाता है। The number of people on the planet still poses to a significant challenge for the countries struggling to provide a basic standard of living for everyone, ठीक है। इन दैट केस ये बात हमारी द नंबर से पोजेस वाली तो ठीक हो जाती है, लेकिन पोज हमारा जो वर्ब है इसके साथ में प्रीपोजिशन टू का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है। For example obesity, for example smoking poses to a risk of lung cancer. तो ध्यान दीजिए इस सवाल में जब आप लिखते हो to a lung cancer, to lung a risk of lung cancer नहीं होगा, poses a risk of lung cancer होगा।
बात समझ में आई? यानी कि जो पोजेस हमारी, पोज हमारी वर्ब है उसके साथ में टू का प्रयोग नहीं होता है, ये बेसिक सी एरर है। तो टू नहीं आएगा, it will be simply the number of people on the planet still poses a significant challenge for the countries struggling to provide a basic standard of living for everyone. Got it? बात समझ में आई कि क्या प्रयोग होगा यहाँ पर? पोज की जो है इसके साथ में टू का प्रयोग है, इसमें एरर है। तो अब और जो सेंटेंस का सेंस है वो ज्यादा आ वाले में आ रहा, तो शायद जो एक्चुअल क्वेश्चन रहा होगा उसमें ए रहा होगा। मैंने आपको हर तरीके से समझा दिया। अगर अ नंबर ऑफ होगा तो यहाँ सिंगुलर वर्ब आ जाएगी, अगर द होगा तो पोजेस सही है, मेन एरर ये हो जाए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। His main argument was not to be consulted before the decision was taken by the committee. What is the error in this question? बताइए। It's a very, uh, मतलब थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा सवाल है, एरर बताओ इसमें। His main argument was not to be consulted before the decision was taken by the committee. देखो यहां पर जब आप देखते हो was not to be and was taken, आप क्या समझते हो? मेरी बात ध्यान से समझो। Was के साथ में यदि वर्ब थर्ड का प्रयोग हो तो कौन सा टेंस होता है? Was के साथ में यदि वर्ब थर्ड का प्रयोग हो तो कौन सा टेंस होता है? Was के साथ में यदि वर्ब थर्ड का प्रयोग हो तो टेंस होता है आपका passive voice of, passive voice of past indefinite. Was के साथ में अगर वर्ब थर्ड का प्रयोग हो तो हम passive voice of past indefinite का प्रयोग करते हैं, करेक्ट है। यदि ऐसा है तो ये भी पास्ट इंडेफिनिट में हो गया, ये भी पास्ट इंडेफिनिट में हो गया, करेक्ट है। आपने यहां बिफोर का प्रयोग किया है, यानी कि पास्ट के आपने दो इवेंट्स बताए हैं। Here we have, we are talking about two events of past, correct? If that is the case, if we are talking about two events of the past, then why are we not using past perfect tense, which is used, may, which is made only for that? So whenever we have to express two events of past, we always use past perfect tense, correct? And whichever the event happened first is expressed in past perfect, and the event happened later is expressed in past indefinite, correct? Is it clear to everybody? भाई पास्ट का, जब पास्ट की दो घटनाएं एक्सप्रेस करनी होती हैं तो जो घटना पहले होती है वह पास्ट परफेक्ट से, और जो घटना बाद में होती है वो पास्ट इंडेफिनिट से एक्सप्रेस होती है। So his main argument was, पहली क्या है उसका आर्गुमेंट कंसीडर नहीं किया गया था, डिसीजन बाद में लिया गया। तो पहले क्या हो जाएगा, his argument had not been.
क्योंकि पैसिव में है तो पैसिव में ही रखेंगे। It will be his main argument had not been consulted before the decision was taken by the committee. That will be the correct structure of the sentence. ठीक है, और we can also do one more thing, हम फिर उस केस में थोड़ा वाक्य बहुत बदल जाएगा, तो ये वाला करेक्शन ज्यादा सही है। बाकी करने को ये भी कर सकते हैं कि his main argument was that he was not consulted. तो अब अगर वह ये कहना चाह रहा है कि उसे कंसल्ट नहीं किया गया था, ये उसका मेन आर्ग्यूमेंट था, तो इन दैट केस आप वो करोगे, अदरवाइज ये हमारा ऐसे ही सही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 कहता है I knew that something was amiss in the plan submitted by the supplier. What is the error in this question? I knew that something was amiss. I knew that something was amiss in the plan submitted by the supplier. What is the error in this question? बताओ, ध्यान दो, जो अमिस है शब्द, ऐसा नहीं है कि अंग्रेजी में अमिस नाम से कोई वर्ड ही नहीं है, there is a word, but it is an adverb, it is an adjective, but not verb, and here we have used it as a verb. इसलिए यहां पर अमिस्ड की जगह पर मिसिंग का प्रयोग हम करेंगे। तो it will be I knew that something was missing in the plan submitted by the supplier. ठीक, I knew that something was missing in the plan submitted by the supplier. Amidst नहीं आएगा। अमिस क्या होता है आपका? एडवर्ब होता है, एडजेक्टिव होता है, लेकिन अमिस आपका वर्ब नहीं होता। ध्यान दीजिए, ठीक है, ध्यान रखेंगे बात, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। Question number 11, there were some team members who do not agreed to the coach's suggestions about changing their strategy. What is the error in this question? So very basic question, आप सभी को पता है <clears throat> कि do या फिर does का प्रयोग यदि है तो इसके साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो आप यहाँ पे अग्रीड लिख रखे हो, अग्रीड नहीं होगा, it will be agree. So it will be there were some team members who do not agree to the coach's suggestions about changing their strategy. It will be the correct answer. ठीक है, तो agree होगा, agreed नहीं होगा यहाँ पर। ठीक, क्वेश्चन नंबर 12 कहता है the government of India has allowed field trials of two new varieties of indigenous developed GM brinjals in 8 states of the country. What is the error in this question? बताइए।
कि जो भारत सरकार है उसने अलाउ किया है फील्ड ट्रायल दो नई वैरायटी का, जो कि भारत में इंडिजिनस मतलब होता है भारत में ही डेवलप की गई हैं। तो डेवलप की गई हैं तो डेवलप की जगह पे आएगा डेवलप्ड, और जब ये वर्ब हो जाएगा तो इसके पहले आपको लगाना पड़ेगा एडवर्ब। वर्ब को क्वालिफाई कौन करेगा? एडवर्ब। तो ध्यान दीजिए, समझिए जरा, यदि नाउन में आप एल वाई लगाते हो तो वो बनता है एडजेक्टिव, और अगर एडजेक्टिव में आप एल वाई लगाते हो तो वो बनता है एडवर्ब। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप बोलो ही इज वेरी हैप्पी, तो अगर आप इसमें एल वाई लगाओगे तो ये बनेगा हैप्पीली, ठीक है। इसी प्रकार ये इंडिजिनस है, इंडिजिनस में ओ यू एस लगा है, ये हो जाता है हमारा एडजेक्टिव, तो इसमें आप एल वाई लगा दोगे तो इट विल बी इंडिजिनसली, ठीक है। तो इट विल बी, देखिए, government of India has allowed field trials of two new varieties of indigenously developed GM brinjals in 8 states of the country. ठीक है, क्लियर? आगे बढ़े। Next, starting with cleaning the kitchen, Reema created a task list of all the odd jobs that were to do around the house. क्या एरर होगा? स्टार्ट कह रहा है कि क्लीनिंग से शुरू करते हुए रीमा ने एक लिस्ट क्रिएट करी ऑफ ऑल ऑड जॉब्स की जो की जानी थी, that were to be done. ठीक है, चूंकि ये जो स्ट्रक्चर है that that jobs that were to do, अब देखो structure jobs that were to do, jobs अपने आप को खुद तो नहीं कर लेंगी, जॉब्स अपने आप को, जैसे फॉर एग्जांपल मैं जब लिखता हूं कि Arjun was fighting the war, correct, तो अर्जुन जो था वो वॉर को खुद लड़ रहा था ना, लेकिन जब मैं लिखता हूं कि the letter the war was being fought, तो यहां पर मतलब क्या होता है कि वॉर को लड़ा जा रहा था किसके द्वारा? बाय अर्जुन के द्वारा। तो यहां पर जो सब्जेक्ट होता है वो एक्टिव होता है, यहां पर जो सब्जेक्ट होता है वो पैसिव होता है। That is the basic difference between active and passive. And in this question jobs की जानी थी, तो जॉब्स क्या है? पैसिव सब्जेक्ट है, और पैसिव है तो स्ट्रक्चर पैसिव हो जाएगा, तो that were to be done.
Will be that were to be done around the house. So starting with the cleaning the kitchen, Rima has created a task list of all odd jobs that were to be done around the house. Many of you might have got the right answer while doing attempting it, but you might not have got the right reason. And the reason is very important if you want to do good in our English paper. अगर आप अंग्रेजी के पेपर में अच्छा करना चाहते हो तो आपको रीजन पता होना अत्यंत आवश्यक है। यदि आपको कारण ही नहीं पता है और सिर्फ आंसर मार्क कर रहे हो तो उसे अंधी मारना कहते हैं। अंधी चुक्की लगा रहे हो तो चल रहा है, अंधी चुक्की से सवाल नहीं बनेगा, क्वेश्चन नहीं बनेगा। अंधी चुक्की से एग्जाम में दो से तीन सवाल में फंस जाओगे। पैंतालीस क्वेश्चन सीजीएल में टीयर टू में आते हैं, दो तीन में काम हो जाता है, ठीक है, वो नहीं करना है। समझ में आ गई बात? आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कहता है the radiation leak from the nuclear accident at Chernobyl affected the environment and the surroundings irreparably. क्या एरर को है? SSC CGL में बहुत बार आया है सेम कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन। ध्यान दीजिए, हमारे दो शब्द होते हैं, एक होता है इफेक्ट, एक होता है एफेक्ट। ठीक है, एग्जाम में जो पूछा जाता है उसके आधार पर मैं आपको बता दूं, इफेक्ट जो है वो आपका नाउन है मेनली और एफेक्ट जो है वो आपका वर्ब है। तो इसका प्लूरल भी बनता है, इफेक्ट्स होता है, और इसका प्लूरल, इसका इसकी वर्ब की फॉर्म बनती है अफेक्टेड होता है। तो यहाँ इफेक्टेड की जगह पर अफेक्टेड हो जाएगा। At Chernobyl affected the environment will be correct. लेकिन ऐसा नहीं है कि इफेक्ट जो है आपका ना वर्ब नहीं होता है, इफेक्ट आपका वर्ब भी होता है। इसका मतलब होता है to make something happen. Effect का इफेक्ट आपका वर्ब भी होता है, इसका मतलब होता है टू मेक समथिंग हैपन। लेकिन एसएससी जो है आपको मेनली uh, इस पे बेस्ड सवाल पूछती है, तो आप इतना याद रखो। लेकिन ये जनरल नॉलेज के लिए याद रखो कि इफेक्ट आपका वर्ब भी होता है, क्योंकि आप जब गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स पढ़ोगे, गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस पढ़ोगे, कल को ऑफिस में जाओगे, जॉब करोगे, देन यू विल रियलाइज कि ऐसा नहीं है कि आपका इफेक्ट वर्ब नहीं होता है, वर्ब होता है। You will find out that in rules and regulations. ठीक है, Next question. In the ancient world, the theories of the origin of the earth, of earth and the objects of seen in the sky were certainly much less constrained. बताइए, जो भी एरर है वो मैंने साथ साथ ही बोल दिए। एक तो पहले ये याद रखो कि अर्थ क्या है आपका, हेवनली बॉडी है, सेलेस्टियल बॉडी है या फिर सेलेस्टियल बॉडी है। And before the name of celestial bodies we use article the.
सेलेस्टियल बॉडीज के पहले हम आर्टिकल द का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ of the earth is correct, it will be in the ancient world theories of the origin of the earth जो है सही होगा, पहली बात। दूसरी बात, सी इन द स्काई लिखा हुआ है, सीन नहीं होगा, क्या होगा, सीन इन द स्काई होगा, क्योंकि अगेन यहाँ पर जो स्ट्रक्चर ऑफ द सेंटेंस है वो कैसा है, पैसिव है, आसमान में देखे जाते हैं। So the origin of the earth and the objects seen in the sky, which are seen in the sky, जिसको कॉम्पैक्ट फॉर्म में हमने seen seen in the sky, seen in the sky कर देंगे, तो ये पैसिव में लिखा जाएगा सीन इन द स्काई, ठीक है। 16, fewer than 1% of earth's water is unsalted and available for human consumption. क्या एरर है, ध्यान दो, दो शब्द होते हैं, एक होता है हमारा फ्यू, एक होता है हमारा लिटिल। फ्यू का प्रयोग हम लोग काउंटेबल के लिए करते हैं और लिटिल का प्रयोग हम लोग अनकाउंटेबल के लिए करते हैं, ठीक है। यहां पर आप वाटर की बात कर रहे हो, वाटर आपका अनकाउंटेबल है तो फ्यूअर नहीं होगा, क्या हो जाएगा, लेसर देन, लेस देन हो जाएगा, या lesser than one percent of the earth water is unsalted हमारा मोर करेक्ट होगा, ठीक है। इसके अलावा ध्यान दीजिएगा, आपको पता होगा कि अ फ्यू क्या होता है, फ्यू क्या होता है, फ्यू, अ फ्यू और द फ्यू और लिटिल, अ लिटिल और द लिटिल, इसमें डिफरेंस आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा, what is the difference between them, ठीक है। कमेंट्स में बताइए what is the difference between them. और अगर नहीं पता है तो आप ग्रामर का मेरा जो क्रैश कोर्स है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं। अगर नहीं पता है तो crash course of English grammar करके एक प्ले, प्लेलिस्ट पड़ी होगी चैनल पे, वो जरूर देखना। अगर नहीं देखिए तो वहां से आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 कहता है it is often said that the way to the man heart is through his stomach. कह रहा है कि ऐसा कहा जाता है कि मनुष्य के पेट का, आदमी के पेट का जो जो दिल का रास्ता है वो पेट से होकर जाता है। तो मैन हर्ट लिखा हुआ है, मैन हर्ट गलत है, सही होगा मैन्स हर्ट हो जाएगा, क्योंकि हर्ट क्या है, नाउन है। अब नाउन को आपको पोजीशन बताना है, तो पोजीशन बताने के लिए आप पॉजेसिव नाउन का प्रयोग करेंगे, इसलिए मैन्स हर्ट हो जाएगा। It will be way the way to the man's heart जो है वो ज्यादा करेक्ट होगा। Question number 18, startled he looked around to locate the source of the sharp sound but would not be finding any. क्या होगा एरर इस सवाल में? कह रहा है कि स्टार्टल्ड यानी अमेज्ड, बहुत चक्का रह जाना, वो इधर उधर देख रहा था शार्प साउंड के सोर्स को, लेकिन वो नहीं फाइंड कर पाया एनी। तो could not find, would not be finding लिखा हुआ है, वुड नॉट बी फाइंडिंग, तो यहां पर वुड नॉट बी की जगह आ जाएगा कुड नॉट फाइंड।
ठीक है, वुड नॉट बी के साथ में फाइंडिंग वैसे भी नहीं आएगा, वुड नॉट बी के साथ फाइंडिंग कोई सेंस नहीं है, कुड नॉट फाइंड जो है वो ज्यादा करेक्ट होगा। Shall her flight, flight get cancelled? Your mother says she will send you a message. कह रहा है, shall her flight get cancelled? Your mother says she will send you a message. What is error? देखो यहाँ पर आपने फ्यूचर लिखा हुआ है शैल हर, बेसिकली कहना चाह रहे हो कि if her flight gets cancelled, if her flight gets cancelled your mother says she will send you a message. तो ये कंडीशनल सेंटेंस का पार्ट है, इसी प्रकार बनेगा। If her flight gets cancelled, अगर उसकी फ्लाइट गेट कैंसिल होती है तो उसकी माँ कह रही है कि ऐसा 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 करेंगे, तो if her flight gets cancelled जो है वो अतिरिक्त सही होगा। The same set of the facts can be tailored to fit any preconceived belief. बताइए, the same set of the facts can be tailored to fit any preconceived belief. बताओ, कह रहा है the same set of the facts, the same set of the facts can be tailored to fit any preconceived belief. Very basic question. The set of the facts नहीं होगा, set of facts होगा simply. The same set of facts, यहाँ पे द की कोई आवश्यकता नहीं है, सुपरफ्लुअस है, इसका कोई यूज नहीं है यहाँ, बिल्कुल ही इनकरेक्ट है। The same set of facts can be tailored to fit any preconceived belief, this will be the correct answer. Question number 21 कहता है cadets applying for the Indian Navy must go through several examination, interviews and medical test. What is the error? Very good question, very basic question. Several, अगर आप सेवरल का प्रयोग कर रहे हो तो इसके बाद में जो आप नाउन लगाओगे वो कैसी लगाओगे? प्लूरल लगाओगे ना भैया। सेवरल का मतलब ये है बहुत सारे, अगर बहुत सारे हैं तो प्लूरल लगाओ, तो एग्जामिनेशन की जगह क्या आएगा? Examinations. Basic question, question error number हो जाएगी पार्ट वन में। Going by the number of people present, it was appearing that the seminar was a huge success. बताओ, what is the error? Again, अगर आपने ग्रामर क्रैश कोर्स नहीं देखा है तो ध्यान से, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, उसको एटलीस्ट जरूर देख लो, क्योंकि उसमें 2 से 3 वीडियो में 3-4 घंटे में मैंने बहुत कुछ कवर कर दिया है, तो वो जरूर से ध्यान से देख लो, नहीं देखा है तो। अपीयर क्या होता है? अपीयर आपका, अपीयर आपका एक स्टेटिव वर्ब है। अब स्टेटिव वर्ब क्या होता है? स्टेटिव वर्ब मतलब होता है ऐसी वर्ब्स जिनका प्रयोग हम प्रोग्रेसिव टेंस में नहीं करते, ऐसी वर्ब जिनका हम कंटिन्यूअस टेंस में प्रयोग नहीं करते, हम इनका, इनको आईएनजी फॉर्म में नहीं इस्तेमाल करते। तो इट वॉज अपीयरिंग की जगह पे आ जाएगा इट अपीयर्ड।
Going by the number of people present, it appeared that the seminar was a huge success. ये ज्यादा सही होगा, ठीक है। तो स्टेटिव वर्ब है इसलिए इसका नहीं होगा। डिटेल में पढ़ने के लिए ग्रामर क्रैश कोर्स ध्यान से जरूर से देख लो, प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है फ्री में। क्वेश्चन नंबर 23 कहता है neither my sister and my brother is interested in this project. Same concept first question किया था, सेम कंसेप्ट पे एंड नहीं होगा, क्या हो जाएगा, नॉर हो जाएगा, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब इसके अकॉर्डिंग लगी है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। Question number 24, I want all the workers to join the immediately meeting. क्या है एरर? अरे भैया मीटिंग क्या है, नाउन है, द मीटिंग, तो इमीडिएटली बाद में लगाओ ना, ठीक है। It will be I want to, I want all the workers to join the meeting immediately. Immediately meeting नहीं होगा क्योंकि मीटिंग नाउन है, आपको इमीडिएटली एडवर्ब है, तो उस इसको बाद में ही लगाएंगे, ठीक है। एडजेक्टिव नहीं है जो हम नाउन से पहले लगाना पड़े, ठीक है। To join the meeting immediately, तुरंत। Insulin secretes in response to rising levels of glucose in the blood. बताओ, इंसुलिन सिक्रेट्स, क्वेश्चन आसान है लेकिन जो लॉजिक है वो बड़ा अच्छा है इसका। बताओ, अभी समझाया था मैंने, देखो अभी मैंने क्या समझाया, मैंने कहा Arjun is fighting the war, correct, और इसी का पैसिव फॉर्म हो जाता है the war is being fought by Arjun. अगर आप थोड़ा ध्यान से समझो एक्टिव और पैसिव का कॉन्सेप्ट, जो सब्जेक्ट है वो यहां पर एक्शन को कर रहा है, करेक्ट, इस वजह से यह स्ट्रक्चर एक्टिव है, ठीक है। आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने एक्टिव पैसिव पढ़ा होगा लेकिन ये नहीं समझा होगा कभी कि एक्टिव पैसिव होता क्या है, क्योंकि सब्जेक्ट एक्टिव है इसलिए ये एक्टिव वॉइस है। यहां पर जो सब्जेक्ट है वो कुछ नहीं कर रहा है, काम ये कर रहा है अर्जुन, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट। वॉर तो कुछ कर ही नहीं रहा है, तो सब्जेक्ट जो हुआ यहां वो कैसा है, सब्जेक्ट यही है, ऐसा नहीं है कि ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट यही है, लेकिन ये कैसा है, पैसिव है। पैसिव मतलब क्या होता है, निष्क्रिय। ये निष्क्रिय है, ये कुछ कर नहीं रहा है। जब सब्जेक्ट कुछ कर नहीं रहा होता है तो वो स्ट्रक्चर पैसिव में होता है, ठीक। इंसुलिन खुद में सिक्रेट नहीं हो रहा है, इंसुलिन खुद कुछ नहीं कर रहा है, इंसुलिन सिक्रेट हो रहा है हमारे ह्यूमन ऑर्गन्स के थ्रू। तो इंसुलिन इज सिक्रेटेड होगा, सिक्रेट्स नहीं होगा। इंसुलिन एक्शन नहीं कर रहा है, insulin is secreted. Insulin is secreted in response to rising levels of glucose in the blood. Secrete होता है, खुद में कुछ नहीं करता insulin. He has been spending a lifetime imbibing, lifetime imbibing his local club's history. He has been spending a lifetime uh, imbibing his local club's history. What is the uh, answer to this question? बताइए।
What is the error in this question बताइए। He has been spending a lifetime imbibing his local club's history. क्या एरर है इस सवाल में? देखिए इस सवाल में सिंपली क्या है, आपने यूज किया है ही हैज बीन स्पेंडिंग। आप क्या यूज कर रहे हो यहां पर? हैज बीन प्लस वर्ब की आईएनजी फॉर्म। ऐसा कब करते हो आप? ऐसा आप यूज करते हो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में, correct? Present perfect continuous tense कब इस्तेमाल करते हो? जब कोई वाक्य किसी पर्टिकुलर समय से जारी होता है, लागू कार्य चल रहा होता है, यानी कि वाक्य में या तो सिंस का प्रयोग हो या फिर फॉर का प्रयोग हो, बिना इनके यूज के हम इसका प्रयोग नहीं करते। क्या यहां यूज है? नहीं है। तो ही हैज बीन स्पेंडिंग की जगह क्या आएगा? He has spent, he has spent a lifetime imbibing his local local clubs history. ठीक है, ही हैज स्पेंट जो है वो सही जवाब। Freedom of speech is one of a fundamental right of every citizen. क्या एरर है इस सवाल में? Very basic question. One of के साथ में क्या आता है? वन ऑफ के साथ में आप हमेशा प्लूरल का प्रयोग करते हो। वन ऑफ के साथ आप हमेशा प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हो। अगर आप वन ऑफ के साथ हमेशा प्लूरल का प्रयोग करते हो तो ध्यान रखो one of a fundamental right नहीं होगा, one of the fundamental right, one of the fundamental rights every citizen, one of the fundamental rights of every citizen जो है हमारा correct. One of a fundamental right नहीं होगा, कई फंडामेंटल राइट्स में से एक राइट है, one of the fundamental rights. ठीक है, he is one of my students. Snow rafting is potentially so dangerous that any American uh, that any American resort will not touch it with a barge pole. बताइए, बार्ज पोल मतलब एक लंबे डंडे से भी, स्नो मतलब बिल्कुल ही टच नहीं करेगा उसको। बताइए, any uh, sorry snow rafting is potentially so dangerous that any American resort will not touch it with a barge pole. क्या एरर होगा? देखिए आपने यहाँ लिखा है any American resort will not touch, any और नॉट लगा रहे हो तो इसलिए आप यहाँ लगा लो no. Simply it will be snow rafting is potentially so dangerous that no American resort will touch it with a barge pole. ठीक है, no American resort will touch it with a barge pole will be more correct. Any और नॉट जब दोनों साथ लगा ही रहे हो तो आप यहाँ पे नो का प्रयोग कर सकते हो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 29 कहता है population growth is levelling off in most areas due to rising affluence and advances to women's education and family planning. जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो लेवल हो रही है ज्यादातर एरियाज में, किस वजह से? Due to rising affluence. Affluence क्या है? नाउन है।
एडवांसेस क्या है? आप कह रहे हो एडवांसेस नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन नहीं, इसकी जगह पे आप यूज करोगे एडवांसमेंट, टू नहीं in, advancement in women's education and family planning. ठीक है, तो सही करेक्ट होगा क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट नाउन का प्रयोग करना है जो कि एडवांसमेंट है, एडवांसेस नहीं। तो it will be population growth is levelling off in in most areas due to rising affluence and advancement advancements in women's education and family planning जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, advancement in women's education and family planning, that will be the more correct. ठीक है, अब एडवांसमेंट, एडवांसमेंट के साथ में आप इन लगाते हो, ये बात ध्यान रखिएगा। एक्सोनरेट के साथ जैसे फिक्स प्रीपोजिशन फ्रॉम आएगी, रिफ्रेन के साथ फिक्स प्रीपोजिशन फ्रॉम आएगी, लीड के साथ टू आएगा, एडवांसमेंट इन आएगा, एप्टीट्यूड फॉर आएगा, इंजर्ड इन आएगा, अक्यूज्ड ऑफ आएगा, वेक्स्ड एट आएगा। तो ये कुछ फिक्स प्रीपोजिशंस आपको हमेशा ध्यान रखनी चाहिए, जैसे एक्सोनरेट फ्रॉम, एक्सोनरेट विंडिकेट किसी को आजाद करना, रिफ्रेन फ्रॉम सेइंग समथिंग कुछ कहने से बचना, लीड समबडी टू दैट उसको ले जाना, एडवांसमेंट इन एप्टीट्यूड फॉर मतलब उसके अंदर टैलेंट है फॉर इस चीज के लिए, इंजर्ड इन हो जाएगा एक्सीडेंट, अक्यूज्ड ऑफ होता है हमेशा, वेक्स्ड एट होता है। ठीक है, Not a single boy in the unruly class raised their hands before answering the question. क्या होगा? Not a single boy in the unruly class raised their hands. अब आपने जब लिख रखा है कि not a single boy, एक भी सिंगल लड़का, एक भी लड़का नहीं, नहीं, नहीं हाथ उठाया। जब एक भी लड़के ने हाथ नहीं उठाया तो दियर की जगह क्या आएगा? हिज, क्योंकि सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर हो गया। Not a single boy in the unruly class raised his hand, his hand before answering the question. ठीक है, रेज्ड हिज हैंड जो है वो ज्यादा सही होगा। क्यों? क्योंकि एक भी लड़के ने नहीं उठाया। दियर तो तब आता है जब प्लूरल होता है। Modern political praxis, practice is thoroughly now permeated with a productivity, sorry, productivity, productivist, productivist ethos. What क्या होगा यार इसमें? Modern political praxis is thoroughly now permeated with a productivist ethos. Uh, modern political praxis is thoroughly now permeated with, कोई दिक्कत नहीं, permeated के साथ में with का प्रयोग कर सकते हैं। Permeated to भी होता है, permeated through भी होता है, permeated with भी करेक्ट है। That's also grammatically fine, that's not a problem. ये जो प्रैक्टिस लिखा है ये just a word for practice, ठीक है।
ये प्रैक्टिस के लिए ही शब्द है कि मतलब कोई भी ऐसी कस्टम या वो नहीं है, उस तरीके के सेंस में यूज किया गया है। So modern political practice is thoroughly now permitted, ये एरर है, thoroughly now permitted is now thoroughly permitted, permeated आ जाएगा। थॉरली जो है वो परमिएटेड के लिए आ रहा है, तो इसके साथ पहले ही हम इस एडवर्ब का प्रयोग करेंगे। It will be error in the part 2. Modern political practice is now thoroughly permeated with a productivist ethos. ठीक है, is now, uh, thoroughly permeated with a productivist ethos. That is the more correct. इसमें एरर नहीं होगा, permeated with जो है वो परफेक्टली फाइन है। ठीक है, अगर आपने कमेंट कर दिया तो, तो डिलीट कर दो। चलिए comment question number 32. Any portion of the underground rhizome when broken off is capable of producing a new plant. Hence, the difficulty level of eradicating them once eradicating them when once established. तो ब्रोकन ऑफ आपने जो यूज किया है, करेक्ट फ्रेजल वर्ब यहाँ ओ डबल एफ ऑफ होगी, क्योंकि अगर किसी चीज से सेपरेशन होता है, अलग होते हो, तो उसके लिए आप हमेशा ओ डबल एफ ऑफ का प्रयोग करते हो। Any portion of the underground rhizome when broken off is capable of producing a new plant. कह रहा है राइजोम का कोई भी हिस्सा जब अलग होकर टूट के गिरता है तो वो एक नया प्लांट डेवलप कर सकता है। तो ब्रोकन ऑफ आएगा क्योंकि वो सेपरेट होता है, प्लांट से अलग होता है। Broken off, that is the correct phrasal verb है। ठीक है, 33, she has been trying to call her mother since morning. तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि यदि आप वाक्य में सिंस या फिर फॉर का प्रयोग कर रहे हो तो आप कौन से टेंस का प्रयोग करते हो, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का। और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का प्रयोग करते समय आप हैज या फिर हैव के साथ में बीन के साथ में वर्ब की आईएनजी फॉर्म का प्रयोग हम करते हैं। अब इस सवाल में आप देखते हो ही हैज बीइंग लिखा हुआ है, तो बीइंग नहीं होगा, क्या हो जाएगा, बीन आ जाएगा। She has been trying to call her mother since morning, that is more correct, यही हो जाएगा। ठीक है, she has been trying to call her mother since morning, ये आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है, इसमें कोई दिक्कत किसी को? She has been trying to call her mother since morning, ये आपका करेक्ट स्ट्रक्चर हो जाएगा। ठीक, fine, no problem with that. चलिए, alright, so this is it for this video and uh, we have done all these questions. अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और टेलीग्राम चैनल अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो, या फिर आप डायरेक्ट चैनल पे जाकर भी, टेलीग्राम पे जाकर rbe सर्च करोगे तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। 5,27,000 से ऊपर का जो चैनल हो उसको आप ज्वाइन कर लेना।
आप अगर मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट rbelearning.com पे जाकर आप प्रैक्टिस कर सकते हो। ऑफिसर्स बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो भी हमारे ऐप को डाउनलोड करिए। इस वीडियो की पीडीएफ चाहते हो तो भी आप ऐप को डाउनलोड करो, वहां से आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। ऑल सब्जेक्ट्स आपको मिल जाते हैं ऑफिसर्स बैच के थ्रू। अगर आप English का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी हमारी बहुत सारी फ्री प्लेलिस्ट हैं जिनके थ्रू आप पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। सो आशा करता हूं जितनी बात आपको इस वीडियो में समझाई समझ में आई होगी। अगले वीडियो में हम कुछ और क्वेश्चंस जो हमारे IB ACIO के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं उनका डिस्कशन करेंगे, सो दैट हमारे IB ACIO आले आले एग्जाम में हमें आइडिया लग जाए कि किस प्रकार के सवाल आते हैं, ठीक है। So all were the good questions, not too easy, not too difficult, moderate थे सारे के सारे। अगले वीडियो में हम कुछ और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very good day. Take care, bye bye, thank you so much.